अगर आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू आप उसे देख सकें हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताने जा रही हूं कमीज के स्लिट्स में पाइपील लगाने का असान तरीका उसकी लिए सबसे पहले हम अपनी कमीज तियार कर लेंगे और कि जितनी हमारे रिक्वाइड बॉटम विड्ट है वहां पर दोनों साइड एक्स्ट्रा चोड करके निचान लगा लेंगे मेरी बॉटम विड्ट है 22 इंच तो मैंने यहां से यहां यह 26 इंच है तो मैंने 2 इंच इदर और 2 इंच इदर छोड़ करके इस प्रकार यह line ड्रॉप कर लिए है और यह हमारी यहां तक line ड्रॉप हो जाएगी जहां पर हमारी टिप की length की measurement है और यही line हम टैप करके दूसरी side भी लगाएगी इसकी बाद हम पाइपिन लेंगी और इसको कमीज की राइट साइड में और पाइपिन की जो यह क्लोज पार्ट है इसको इस परकार रखेंगे और इस लाइन की उपर हम ऐसी स्टिच करेंगे स्लिट के हिप पार्ट पर आने के बाद हम इसको यहां से यहां तक और थोड़ा सा आगे स्टिच करके पाइपिन को कट कर देंगे करна करें इस परकार हम दूसरी सराण में लगाएंगे और फ्रंटसाइड में डिजाइन है उसमें हम फोल्ड करके लगाते हैं वह मैं बैक साइड में लगाने के बाद बताती तो बैक साइड में इस परकार यह पाइपीन लगाने के बाद अब हम फ्रंट साइड में आते हैं यह मेरा बॉटम डिजाइनर है तो इसके लिए हम पाइपीन को पहले ऐसे फोल्ड करेंगे अपनी साइड इस परकार अपर साइड फोल्ड करेंगे और अब इस लाइन पर ऐसे रख करके लाइन के उपर उपर सिम्पल बैक साइड की तरह स्टिच करतेंगे चारो स्लिट्स में इस परकार पाइपिल लगाने के बाद अब हम ऐसे इसको फोल्ड करेंगे और इस परकार बैक साइड में यह थोड़ा सा इस परकार फोल्ड होएगा यह और अब यहां पर एक सिम्पल स्टिचिंग देखें यह हमारी जो साइड की स्लिट है यह ऐसे ओपन रहेगी हीप लाइन पर आकर हम इसको फॉर्मली स्टिच करेंगे और ऐसा हम चारो स्लिट्स में करेंगे यह करने के बाद मैं इसको स्लिट को फोल्ड करना बताते हैं पाइप पिन लगाने के बाद अब स्लिट फोल्ड करने के लिए हम इसको रॉंग साइड में लेके जाएंगे इस परकार से और जैसे हम अपनी नॉर्मल्स स्टिट को फॉल्ड करते हैं ऐसे करके और यहां पर टेम्परेल स्टिचिंग करेंगे उसके बाद इस में हैंड स्टिच करके इसको टेम्परेल Seiten को अन्डू करतेंगे और बाद में हम इसको बॉटम से भी अपनेरिकॉयर्ड लेंध के उसार फॉल्ड करेंगे और इस पर भी हम टप्रेरी स्टिचिंग करतेंगे ये मैं स्टिचिंग करने के बाद इसकी एक पिक आपको अप्लोड कर दूँगी अगर आपको मेरी ये ट्रिक पसंद आई हो तो लाइक करें अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबस्क्राइब करें नेक्स वीडियो में मैं आपको एक नई कटिंग या एक नई स्टिचिंग असान तरीके से समझाओंगी धन्यबाद तो सबस्क्राइब करें